जैसा कि आप सबी लोग को पता है कि 28 नॉबर 2023 को एनायस डियलेट के खिलाब सुप्रीम कोट में नीडे के बाद जो भी यहाँ पर आपकी आगामी सिछाग भरती है उससे तो यहाँ पर एनायस डियलेट अभियरतियां पर बाहर हो गए बाकी जो आपकी पूरुव की जैसे आप यहाँ पर देखेंगे तो एजुकेशन आप बिहार इनके माध्यम से आपका पोस्ट किया गया है और आपका यहाँ पर बोला गया है कि BPSC ट्यारी फर्स्ट में मतलब जो आपका सिछाग भरती हो चुका है जिसमें आप लोग जो है युगदान देने के बाद क है कि आप लोग या तो ट्रेनिंग में होंगे या फिर जो भी बिद्याले आपको मिला होगा उस बिद्याले में आप जाकर जो है पढ़ा रहे होंगे तो BPSC ट्यारी फर्स्ट में जीतेने भी NRC DLA यहाँ पर सिचाग है योगदान जो है आप लोग यहाँ उकर लिये हैं क कल के जज्मेंट के बाद कल के जज्मेंट का मतलब यहाँ पर है कि 28 नॉमबर के जज्मेंट के बाद यहाँ पर क्या कि आज से जिलो में जिला सिचा पताधिकारी ने आदेश दिया है और आज से जिला सिचा पताधिकारी का मतलब 29 नॉमबर को आनि कल का यह बात है क्योंक आपका Kaunseling वहा था तो आपने दो फोल्डर में document जो जमा किया था तो यहां पर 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 यहां किया जारा है कि कल यहां पर क्या था कि मुझे अफ़र पूर जीले की जो आपके जीला सिच्छा पदाधिकारी है उनके माध्यम से फोल्डर को अलग जो है पापका छाटना सुरू कर दिया गया है और सिच्छा विभाग 70406 जो कि आप सब लोग को पता है कि इतने पदों पे BPSC के तरफ से प्राइमरी का आपका रिजल जो है वो जारी किया गया था तो जो आपका PRT है उसका रिजल उसका रिजल उसके रेगुलर जो DLA डफेर थी है उनके साथ यहां पर रिवाइज करके आपका रिजल जो है पापका जारी किया जाएगा ऐसा सिच्छा विभाग क तो इसमें जितने भी आपको कुछ ना वर आपको डेखनेAC चाहिवन आपको किया जयाता है जिसारी के pathetic नॉम्मर का सुपृम कोट के तरब से आपका judgment आपका जारी किया गया था अब यहाँ पर देखेंगी, तो जो कि मुजभ्फर पूर जिला है, संहाथड यह तो पता है कि मुजभ्फर पूर जिले की कौन जिला सिछा पदा धिकारी हैं, लेकिन आपने देखा था, कि जो आपका कांसिलिंग हो, या तो आपके आपके अपोबंधिक निव्ति पत्र हो, या फिर बीच में ही documents verification जाच वगरा हो तो आपके मुझभफर पूर से काफी जादे news जो है बाप को देखने की मिला था मतलब कुछ भी यहाँ पर जो आपके छटने की पर क्रिया हो या फिर बाहर करने की पर क्रिया हो तो इस starting से आपका मुझभफर पूर में यहाँ पर जो है बाप का शुरु होता है तो इसलिए फिर से यहाँ पर किया कि मुझभफर पूर के जो जिला सीचा पता रदिकारी है उनके माध्यम से starting में यहाँ पर जो है बाप का काम चालू कर दिया गया पोश्ट जो है पका किया जाता है बाकि आप लोग भी यहां पर सुझेंगे कि किया यनायस से DLA जो सिछक हैं जो BPSC TRI फर्ष्ट में सेलेक्ट हो गए हैं तो किया उनको यहां पर हकीकत में दिकत होगा तो देखें जहां तक मुझे पता है और बाकी आपने अलग-अलग प्रेटफर्म के बाध्धम से आपने देखा होगा तो यहाँ पर जो यह नाव से डियलेट जीन को अपबंधिक निक्तिप अरे अपबंधिक बोले हैं जो आपका विद्याले और आप लोग को किसी पी तरीकी का दिक्कत만 नहीं ओगा तो जो नॉरमाल से बात है यहाँ पर आप लोग का थोड़ा ही मैटर है आप लोग तो यहाँ पर आप जोइनिंग भी कर लिए आप का यहाँ पर जोइनिंग लेटर भी मिल गया और संभावता कुछ दिसंबर के बाद आप लोग का यहाँ पर सेलेरी भी जो है आपका दे दिया जाएगा और उसमें जो आपका मैटर था उसमें आपका B8 वाला मैटर था कोई यहाँ डियलेट का मैटर आपका मिंसर नहीं किया गया था तो इसलिए जो BPSC TRE 1 में जो यहाँ से इंतजार जो है करना पड़ेगा बाकि जहाँ तक मेरा माना है कि आप लोग को किसी भी तरीके का दिक्कत जो है पाप का नहीं होगा देखे दिक्कत यहाँ पर होने का एक रीजन यहाँ पर यह भी बहुत सारे भेटते के तरब से बोला जा रहा है कि जो आपका सर्विस का तर्म है वो आपका यहाँ पर तीन महीने आने की 90 दिन अभी तक complete नहीं हुआ है और जो आप सब लोग को पता है कि आप government sector में जाते हैं तो आपको एक service record मतलब service book जो है आपको दिया जाता है तो अभी तक आपका service book भी जो है वो नहीं दिया जा रहा है तो इस दो region के card भी यह वो यहाँ पर जारी जो है वो करेंगे अब यहाँ पर supplementary result जारी करने का मतलब आप यहाँ पर सुचेंगे कि अब यहाँ पर कौन सा दिकत होगा तो देखें यहाँ पर supplementary result मतलब जो आपका BPSC TRE 1st में जो आपकी primary का post है उसमें यहाँ पर जो आपका second merit list जारी किया तो उसमें यहाँ पर आपका second merit list जारी किया जाता है तो भी यहाँ पर दिकत है और यहाँ पर आप सुचेंगे कि दोनों तरीके से दिकत कैसे है तो फिर इनका रास्ता कैसे निकलेगा देखें यहाँ पर क्या कि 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 यहाँ पर आपका second merit list जब कभी भी आएगा अब तो 28 नॉमबर का बाधिका ही तो यहाँ पर बाहर करते हुए second merit list जारी किया जाता कि यह जो आपका समानता का अधिकार है उसका यहां पर उलंगन होगा क्योंकि यहां पर समानता का अधिकार का उलंगन का मतलब है कि जैसे जो आपका BPSC TRE First है वो तो आपका एक ही वेकेंसी है वो तो आपकी वेकेंसी अलग अलग नहीं है और एक ही वेकेंसी में यहां पर क् आपका किया जारा है तो इस मेंटर से यहां पर क्या है कि यहां पर क्या है कि यहां पर जो रेगुलर डिलेड अभेर्थी होंगे वो यहां पर चले जाएंगे और यहीं बोलेंगे कि देखे जो आपका second merit list है वो आपका 28 नॉबर के बाद जारी किया गया है जो कि 28 नॉबर के बाद यहां पर सुप्रीम कोट के तरब से यहां पर सुप्रीम कोट इन वैलिट जो है पापका कर दिया गया है मतलब उनके माध्यम से इन वैलिट जो है पापका कर दिया गया है तो फिर जब इनकी डिगरी ही इन वैलिट हो गई तो फिर यहां पर सेकेंड मेरिस लिस्ट में कियों मतलब कियों यहां पर BPSC और सिच्छा पर भाग बिहार सरकार कैसे जो है उसामिल कर लिए तो यह दोनों तरीके से आपका मामला जो है पापका उलस्ता हुआ जो है वो दिख रहा है आप यदि एक सब्द में कहना चाहते हैं कि एनाफ डियलेट को बाहर करके रिजल जा कि इसका तो आपका सप्लिमेंटरी रिजल जारी करना है यदि मानी जी अलग-अलग आपका पोश्च होता है या फिर अलग-अलग विकेंसी होती तो उसमें आपका इस तरीके का हो सकता था कि यह नाफ डियलेट को वहाँ पर सामिल कर लिया जाए और अब यहां पर बाहर क बाहर कर दिया जाए लेकिन सेकेंड डैरि ट्लिस्ट में दोनों तरीके से आप देखेगा यदि सामिल होते हैं तो भी दिक्कत है और यदि बाहर होते हैं तो भी यहां पर बाहर कली है बाकि बहुत सारे जो आपके सिनियर वकील हैं या फिर बहुत सारे अभियर्थी वगर बोल रहे हैं कि वो आपका दिकत होगा तो देखे यहां पर कुछ अभियर्थी ऐसे भी होते हैं कि आज के डेट में देखे कोई किसी से भी जो है वो मतलब खुस नहीं है क्योंकि आप आते हैं तो सोचिए इसमें जो है बापका इतना जलन का भावना रहता है तो जो एक अलग घर के बच्चा हो या फिर अलग घर का अभियर्थी हो आपके नोकरी पर कोई कभी खुसी नहीं रह सकता है चाहे कोई और अभियर्थी हो या फिर किसी और को नोकरी मिला हो तो बह प्रपत्र दिया गया है तो उसमें आपका ये भी मेंसर नहीं किया गया कि जो आपका में निवत्ती पत्र है वो आपका कब तक दिया जाएगा या फिर विद्याले आवंटात से समंधित प्रपत्र जो है वहीं आपका में निवत्ती पत्र जो है पका माना जाएगा और जो आपका सर्विस बुक होता है उसको लेकर भी अभी जो है आपका नहीं दिया गया तो इसे से थोड़ा बहुत संसाय आपका बनता है बाकी जहां तक मेरा मानना है कि एनासे डियलेट जो सिचा का बेरती हैं आप लोग यहां पर बिल्कुल जो आपका BPSC TRE First है उसमें आप लोग जो है वो सेफ हैं आपको किसी भी तरीकी का दिक्कत जो है उन्हें होगा तो हमें पता चलता है उसका क्लिरेंस को लेकर या फिर गलती को लेकर तो हम तुरंत उसे जो है डिलेट कर देते हैं जो कर भी अपडेट इनफोर्मेशन होगा उसे हम सेयर कर देंगे मिलते हैं ले नेक्स्ट वीडियो में तब तक ले थैंक्यू बाइबाइ टेकर ओल्वेट थैंक्यो फॉर लिस्निंग गॉड्ड बलेस यौल थैंक्यो